Your stocks में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं अभिषेक सत्यव्रतम और मेरे साथ मुंबई स्टूडियो के से मेरे सहयोगी प्रशांत पांडे भी जुड़ गए हैं। बाजार की शुरुआत आज थोड़ी सी शांत हुई थी, लेकिन जैसे जैसे दिन बीत रहा है बाजार थोड़ा सा रफ्तार पकड़ रहा है। ये साल का आखिरी कारोबारी हफ्ता है और अब जैसे कि उम्मीद है थोड़ी सी वॉल्यूम भी कम रहते हैं, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन बाजार में भरपूर है और आज जो भी स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन होंगे उनकी क्वेरी जो आएंगी उनके जवाब देने की हम पूरी की पूरी कोशिश करेंगे अपने Experts के जरिए। बाजार की अगर बात करें तो इक्कीस हज़ार चार सौ पैंतीस के आसपास से निफ्टी करीब नब्बे अंकों के आसपास की बढ़त इस वक्त हमें दिख रही है। लगातार तीसरे सत्र में तेजी है। निफ्टी बैंक और सेंसेक्स ने भी रफ्तार अब पकड़ ली है। सेंसेक्स है सवा दो सौ अंकों ऊपर और निफ्टी बैंक की बात करें तो एक सौ सड़सठ अंकों के आसपास की तेजी आज हमें दिख रही है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो हम कह सकते हैं कि तेजी के पक्ष में है। I T share थोड़ा सा मूड जरूर खराब कर रहे हैं क्योंकि infosys को लेकर एक नेगेटिव खबर आ रही है। उनकी एक बड़ी डील रद्द हुई है करीब करीब डेढ़ बिलियन डॉलर की। उसके चलते I T stocks कमजोर हैं। infosys डेढ़ परसेंट नीचे है। हालांकि बाकी स्टॉक्स थोड़े थोड़े रिकवर करने के करने के संकेत दे रहे हैं। hcl tech अब आधा परसेंट ही नीचे है। टेक महिंद्रा में चौथाई परसेंट के आसपास की नरमी है। विप्रो भी चौथाई परसेंट की नरमी पर ही कारोबार कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ ऑटो स्टॉक्स में हलचल है और एनर्जी में अगर आप पावर को जोड़ दीजिए, अगर आप कोल वाले स्टॉक्स को, वहां पर आपको जरूर तेजी दिखेगी। coal india दो परसेंट ऊपर है, एन टी पी सी में दो परसेंट के आसपास की तेजी है, power grid डेढ़ परसेंट ऊपर है, आर ई सी पी एफ सी भी आज चल रहे हैं। तो ओवरऑल अगर हम माहौल कहें तो वो ठीक है। और पिछले हफ्ते तीन सौ अंकों के आसपास का दायरा था बाजार के लिए और आज लगातार तीसरे सत्र में यानी कि गुरुवार को, शुक्रवार को और कल बाजार बंद थे, आज मंगलवार को भी बाजार में तेजी हो रही है। तो क्या मंगल में आज का दिन होगा, ये भी जानेंगे और आपके जो भी सवाल है शेयरों से जुड़े उनको भी हम जरूर शामिल करेंगे। एक बार जरा बाजार पर एक व्यू ले लेते हैं और अपने मेहमानों को शामिल कर लेते हैं। हमारे साथ हैं आज के हमारे खास मेहमान Nimesh Thaker और the street के Kunal Rambhia. Nimesh जी और कुणाल जी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया, स्वागत है et now swadesh पर। कुणाल, शुरुआत आपसे करना चाहेंगे। इक्कीस हज़ार चार सौ फिर से बाजार ने पार किया। आप किस तरह के आप बाजार की चाल यहां से देख रहे हैं? क्योंकि एक्सपायरी का भी ये वीक होगा, थोड़ी सी वॉलेटिलिटी हम उम्मीद करके चलेंगे, हालांकि वॉल्यूम थोड़े थोड़े ड्राई रहेंगे क्योंकि छुट्टी पर भी लोग जाते हैं। कैसी चाल देख रहे हैं आप Kunal?
Good morning Abhishek, good morning to everyone. अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी में हमने बहुत ही बड़ी करेक्शन, इंट्राडे करेक्शन देखा था जो बीस दिसंबर को देखा था और तब निफ्टी करीब करीब फ्यूचर्स लेवल में इक्कीस हजार छह सौ पचास से लुढ़क कर करीब करीब इक्कीस हजार तक आ चुका था। और अभी ये जो रिवर्सल हम देख रहे हैं इसमें definitely higher top higher bottom तो बन रहा है, but at the same time ये अब तक सिर्फ इकसठ पॉइंट आठ percent compare to the previous fall पहुंचा हुआ है। सो प्रेजेंट लेवल जहां पे निफ्टी कारोबार कर रहा है वो है इक्कीस हजार चार सौ अस्सी चार सौ नब्बे फ्यूचर्स लेवल में। I think ये एक छोटा सा रेजिस्टेंस लेवल होगा और अगले तीन दिनों तक हमें, दो से तीन दिनों तक हमें यही रेंज में कारोबार देखने मिलेगा, करीब इक्कीस हजार तीन सौ पचास नीचे की बाजू और ऊपर की बाजू अगर देखने जाए तो पाँच सौ पचास से छह सौ के लेवल्स होंगे। और अगर हम bank nifty की बात करें तो bank nifty जहां से एक बड़ा सा फॉल हमने देखा था सैंतालीस हज़ार आठ सौ पे, bank Nifty futures as of now वहीं पे ट्रेड कर रहा है। So again for time being ये एक रेजिस्टेंस बनेगा, ऊपर की बाजू I think forty eight thousand और नीचे की बाजू forty seven thousand five hundred to six hundred, forty seven thousand six hundred के लेवल्स जो है वो हमें ध्यान में रखने होंगे। I think एक sideways to consolidation kind of का माहौल हमें अगले दो से तीन दिनों तक देखने मिल सकता है।
बिल्कुल, तो ये नजरिया इंडेक्स पर, बाजार पर और आगे किस तरह की बाजार की चाल रह सकती है, इस पर कुणाल जी का आता हुआ। चलिए बढ़ते हैं आगे और पहला सवाल लेते हैं। जुनैद खान ने अपना सवाल हम तक पहुंचाया है और इनका सवाल hind copper पे है। hind copper के तीन सौ पैंतीस शेयर इनके पास हैं, एक सौ छियासठ रुपए के भाव पे इन्होंने स्टॉक में एंट्री ली है। काफी अच्छे लेवल पर इन्होंने एंट्री की है, इसलिए यहां पर इनको अच्छा मुनाफा होता हुआ। फिलहाल हम देख रहे हैं आज भी सवा चार परसेंट की लगभग तेजी स्टॉक में नजर आ रही है। पिछले पांच दिनों में सत्रह परसेंट ये स्टॉक भागा है और लगातार जो है वो पॉजिटिव मोमेंटम स्टॉक में हमें नजर आया है। निमेश जी, hind copper पे क्या नजरिया बन रहा है? एक सौ छियासठ की खरीद है।
Very good morning. देखिए, एक साइक्लिकल स्टॉक का हम लोग देख रहे हैं, जैसे यू एस के अंदर इंटरेस्ट रेट <clears throat> cut की जो बात स्टार्ट हो गई है, एक साइक्लिकल डेफिनेटली जो है वो कमोडिटी प्राइस के अंदर हम लोग जो है अच्छा मोमेंटम देख रहे हैं और उसकी वजह से जो कुछ भी कमोडिटी कंपनीज है उसके अंदर भी एक रिकवरी देख रहे हैं। मुझे लग रहा है कि फिलहाल शॉर्ट टर्म व्यू से जो है वो एक बुलिश आउटलुक बन रहा है और आपको होल्ड करने की राय है। ऊपर में मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी जो है वो एक लेवल एक शॉर्ट टू मीडियम टर्म में देखने को मिल सकता है। तो मुझे लग रहा है कि आपको अभी फिलहाल होल्ड करना चाहिए और जैसे दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी के आसपास आता है फिलहाल वहां पर आप जो है एक बार रिव्यू कर लीजिएगा। बट जिस तरह से कमोडिटी साइकिल अपटिक चल रही है, मुझे लग रहा है कि आपको एक short term point of view से आपको होल्ड करना चाहिए।
ठीक है, hind copper को होल्ड करने की सलाह है निमेश जी की तरफ से। आगे बढ़ेंगे और अगले दर्शक को जोड़ेंगे। वरुण कुमार हमारे साथ हैं फोन लाइन पर। वरुण जी नमस्कार, पूछिए क्या जानना है आपको?
हाँ नमस्कार सर। सर मैंने मुझे टायर स्टॉक ऐड करना अपने पोर्टफोलियो में सर।
जी
हेलो
चार, बताइए कौन से हैं?
हेलो tyre tyre stock sir.
जी बताइए वरुण जी।
अच्छा सर, मुझे tyre stock add करना।
अच्छा, tyre stock, okay okay okay
हाँ हाँ, तो मैं चाह रहा हूँ सर, मैं कौन सा ऐड कर सकूँ सर जो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रहे सर? सीएट और बालकृष्णा में सर, मेरे पास सीएट का ऑलरेडी स्टॉक भी है सर।
सीएट और बालकृष्ण, सीएट ऑलरेडी आपके पास है, आप और ऐड करना चाहते हैं, बढ़िया है। टायर स्टॉक्स में हमने रफ्तार देखी हाल फिलहाल, हालांकि तेज रफ्तार के बाद थोड़े थोड़े कंसोलिडेशन के संकेत भी आ रहे हैं। निमेश जी, टायर में आपको क्या पसंद है? क्योंकि हमने तो सारे के सारे टायर भी चलते हुए देखा, एम आर एफ जो कि हैवी वेट है वो भी चल रहा था, तो अगर इनको ऐड करना है तो सीएट में ही ऐड कर लें और स्टॉक्स, या फिर आप, आप किसी दूसरे स्टॉक्स जेके, अपोलो या फिर एम आर एफ की तरफ जाएंगे?
इन्वेस्टर की जो उसको सिलेक्ट करना है वो बालकृष्ण और सीएट दोनों में से एक करना है। मेरे मुताबिक दोनों कंपनी जो है वो अलग सेगमेंट के अंदर काम कर रही है। बालकृष्ण इंडस्ट्रीज है वो मार्केट लीडर और खास करके एग्रीकल्चर स्पेस के अंदर जो है उसका काफी अच्छा है। अगर वैल्यूएशन वाइज देखें तो डेफिनेटली बालकृष्ण इंडस्ट्रीज जो है वो एक निश सेगमेंट के अंदर, टायर में भी एक निश सेगमेंट में काम कर रही है और बेहतर मैनेजमेंट है, बेहतर मैनेजमेंट क्वालिटी और बैलेंस शीट भी काफी अच्छी है। तो मुझे लग रहा है कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से अगर आप देखना चाहते हैं तो बालकृष्ण इंडस्ट्री इवन अभी एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे है, तो मैं आपको एक साथ बाय करने की राय नहीं दूंगा। आप दो तीन पार्ट में एक्टिवेट कर सकते हैं, बट पर्टिकुलरली ये दो कंपनी के बीच में अगर मुझे सिलेक्ट करना है तो मैं बालकृष्ण इंडस्ट्रीज के साथ जाऊंगा। बट सीएट भी अगर देखें तो वैल्यूएशन वाइज ये, ये लेवल पे कंफर्टेबल है, तो दोनों के प्लस माइनस अलग अलग है। आ, मुझे लग रहा है कि डिफिकल्ट होगा कोई में से एक सिलेक्ट करना, बट फिलहाल अगर दो में से एक ही सिलेक्ट करना है तो मैं बालकृष्ण इंडस्ट्रीज जो है वो पहले प्रेफर करूँगा।
ठीक है, तो ये नजरिया आपके स्टॉक पे। चलिए अगले कॉलर को जोड़ते हैं अपने साथ। राम कुमार जी हैं बेंगलुरु से। राम कुमार, गुड मॉर्निंग, पूछिए क्या जानना चाहते हैं आप?
Good morning. Uh, I wanted to ask about Jio Financial.
Okay
Uh, so I bought it for, I bought three hundred shares at two forty-eight.
okay
Um, should I consider holding it or should I uh, have a stop loss and uh, come out of it and look at it later on?
okay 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 चलिए राम कुमार जी, आपको बेहतर तरीके से राय देने की कोशिश करते हैं। कुणाल, जियो फाइनेंशियल पे बताइए क्या नजरिया बन रहा है आगे के लिए?
सी uh, इन्होंने जब I think हमारे व्यूअर ने जब पोजीशन बनाई थी वो एक ऐसा वीक था जब इस काउंटर में बहुत ही अच्छी रैली हमने देखने मिली थी। इनफैक्ट ये काउंटर तभी दो सौ बत्तीस से लेके दो सौ पचास तक गया था और उसके बाद ये काउंटर साइडवेज कंसोलिडेशन में है। अगर हम लंबी अवधि के चार्ट की बात करें तो लिस्टिंग से लेके अब तक एक बहुत ही बड़ा मैसिव कर्व फॉर्मेशन बन रहा है और इस कर्व फॉर्मेशन की टिपिकल बिहेवियर ये देखने मिलती है कि इसमें ऐसे फॉल्स रैली बीच में बहुत सारी बार आते हैं। हमारे व्यूअर को यहाँ पे डेफिनेटली सलाह ये मिलेगी कि यहाँ पे I think as of now hold करके रखें। काउंटर ऐसे लेवल पे है जहाँ पे इनफैक्ट नई बाइंग करनी चाहिए। स्टॉप लॉस इस काउंटर में बनेगा दो सौ अट्ठाईस का। इनफैक्ट प्रेजेंट लेवल पे भी बाइंग की जा सकती है और इस काउंटर में जैसे मोमेंटम शुरू होगा तो I think दो सौ पैंसठ तक के लेवल्स भी हमें देखने मिल सकते हैं। So for time being definitely बने रहें। अगर कोई व्यूअर को बाय करना है इस प्रेजेंट लेवल पे तो डेफिनेटली ऐड भी कर सकते हैं।
ठीक है, जियो फाइनेंशियल मौजूदा स्तर पर आप और खरीद सकते हैं, ये है कुणाल की तरफ से आपके लिए सलाह। इंदौर चलेंगे और इंदौर से हमारे साथ हैं रमेश पारेख जी। रमेश जी सुप्रभात, बताइए कौन सा शेयर आपके पास है सर और क्या कोई और शेयर आप जोड़ना चाहते हैं पोर्टफोलियो में?
सर सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत नमस्कार, क्यों नए साल की शुभकामनाएं।
जी आपको भी।
देखिए आपको डिम्पी जी को और आपको सभी दर्शकों को मेरे नए साल का शुभकामनाएं।
रमेश जी एक एक, एक गुजारिश है आपसे, आप एक काम कीजिए रमेश जी, एक गुजारिश है और आपसे नहीं, हमारे जो तमाम दर्शक, हमारे जो प्यारे दर्शक हैं, सबसे गुजारिश है कि सवाल पूछते वक्त ना टीवी का वॉल्यूम कम कर लें, उससे क्या होगा कि हमारी आवाज़ आप तक बिल्कुल साफ जाएगी और आपकी आवाज़ हम तक पहुंच पाएगी।
आपका ये साल बहुत अच्छा रहे। ईटीवी
सवाल पूछिए अपना आप अब।
मेरे को आर सी एफ का पूछना था और ये आपके सभी दर्शकों को बहुत बहुत नमस्कार नए साल की।
जी
आर सी एफ के विषय पूछना सर।
आर सी एफ आपके पास है या खरीदना चाहते हैं?
नहीं सब रखा है आर सी एफ और ये मद्रास फर्टिलाइजर दो शेयर का मेरे को सवाल पूछना है, कैसा है इसको रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, बताइए आप थोड़ा सा।
ठीक है, चलिए जानते हैं। आपके पास मद्रास फर्टिलाइजर है और जो जानकारी आपने हमें भेजी है उसके हिसाब से पाँच सौ शेयर है बयासी रुपए के भाव पर, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट भी हो रहा है। हालांकि महीने भर में हम देखें तो अच्छी खासी रफ्तार दिखाई है मद्रास फर्टिलाइजर के शेयर ने। नतीजे बहुत अच्छे नहीं आए थे, लेकिन जिस तरह से इसराइल और हमास के बीच जो युद्ध की शुरुआत हुई, जियोपॉलिटिकल टेंशन ने भी अब इन फर्टिलाइजर स्टॉक्स में गर्मी भरने का काम किया है। तो मद्रास फर्टिलाइजर और आर सी एफ ये दो शेयरों पर राय जानना चाहते हैं निमेश जी। रमेश जी आपसे बताइए क्या सलाह होगी, ये तेजी यहां से और अब जारी रहेगी या फिर जहां प्रॉफिट हो रहे हैं थोड़े प्रॉफिट बुकिंग के बारे में सोचना चाहिए?
देखिए, नॉर्मली अगर देखें तो फर्टिलाइजर स्टॉक्स ने जो है वो सिलेक्टिवली काउंटर ने अच्छा किया, but all over fertiliser pack ने जब तक ये जियोपॉलिटिकल कंसर्न नहीं थे तब तक अच्छा नहीं कर रहे थे। कहीं ना कहीं जो है वो रॉ मटेरियल की वजह से और डिमांड आउटलुक जो है वो बेहतर नहीं था, इसलिए कहीं ना कहीं जो है प्रॉफिट बुकिंग चल रहा था। मुझे लग रहा है कि अब मोमेंटम स्टार्ट हुआ है। Short to medium term view लेके आपको एटलीस्ट मार्च तक जो है वो ये काउंटर के अंदर होल्ड करना चाहिए। नॉर्मल मानसून जो है वो आने वाले दिनों में अगर बेहतर रहता है तो और फर्टिलाइजर काउंटर्स के अंदर जो है तेजी देखने को मिल सकती है। बट फिलहाल मेरा व्यू जो है वो ये काउंटर्स के अंदर बुलिश है और मैं आपको होल्ड करने के लिए देता हूँ। एटलीस्ट आपको तीन महीने तक का एक व्यू पॉइंट बना के आपको ये काउंटर के अंदर होल्ड करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
बिल्कुल, तो ये आपके स्टॉक पे राय मद्रास फर्टिलाइजर होल्ड करने की आपको सलाह मिलती हुई। बढ़ते हैं आगे, अगले कॉलर को जोड़ते हैं। संदीप हैं पंजाब से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। संदीप, पंजाब में कहां से बात कर रहे हैं आप? गुड मॉर्निंग और अपना सवाल पूछिए।
सर मैं कपूरथला पंजाब से बोल रहा हूँ।
जी जी, पूछें अपना सवाल।
सर चार सौ शेयर मेरे पास delta corp के हैं एक सौ पैंतालीस पे, और सौ शेयर है सर ग्लोबल स्पिरिट आठ आठ तीन पे हंड्रेड शेयर
हम्म सौ शेयर ग्लोबस स्प्रिट के, ओके।
स्पिरिट।
और दूसरा delta corp के कितने शेयर हैं?
चार सौ शेयर है सर एक सौ पैंतालीस पे।
एक सौ पैंतालीस के लेवल पे। चलिए, आ, कुछ नजरिया आपका, कब तक रुक सकते हैं?
Sir no problem.
ठीक है ठीक है, तो लॉन्ग टर्म नजरिया इस वक्त है इनका। निमेश जी बताएं, delta corp एक सौ पैंतालीस रुपए की खरीद है, आगे क्या नजरिया बन रहा है?
देखिए, delta corp के अंदर जिस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि जी एस टी का नोटिस मिल रहा है और कंपनी की साइज से चार या पांच गुना ज्यादा साइज का जी एस टी का नोटिस मिला है। अगर इसके अंदर कोई डेवलपमेंट नहीं आता और गवर्नमेंट कंपलसरी करती है कि आपको जी एस टी का पेमेंट करना पड़ेगा, तो डिफिकल्ट है कंपनी कैसे ये सब पैसा जुटाएगी और इन्वेस्टर को किस तरह से आने वाले दिनों में जो है वो रिटर्न मिलेगा। तो क्लियर व्यू है कि जब तक ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कुछ नहीं आता है तब तक delta corp से दूरी रहिए। बहुत बड़ी यहाँ से मूवमेंट आ जाएगी, डेढ़ सौ वाला स्टॉक तीन सौ रुपये हो जाएगा, ऐसा कोई चांसेस नहीं दिख रहा है। एक रेंज के अंदर रह सकता है। नीचे अभी आप देखें तो एक सौ बीस का एक सपोर्ट लिया था, अभी एक सौ पचास के आसपास जो है वो अभी रिसेंटली हाई बनाया था। तो एक रेंज में रहने के चांसेस ज्यादा दिख रहे हैं और अगर कुछ गवर्नमेंट फोर्स करती है या कुछ ऐसा डेवलपमेंट आता है तो स्टॉक के प्राइस और भी कम हो सकते हैं। तो मेरा मानना है कि आप delta corp के अंदर एक बार क्लियरली एग्जिट कर दीजिए और उसकी जगह पे कोई अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट कर दीजिए। ग्लोबल स्पिरिट्स की अगर बात करें तो ग्लोबल स्पिरिट्स के अंदर देखिए, स्पिरिट्स अल्कोहल का जो पर कैपिटा कंजम्पशन है वो अभी भी इंडिया के अंदर काफी कम है और आने वाले दिनों में जैसे जैसे नॉर्मली डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग बढ़ती है तब ये सब चीजों के अंदर लोग ज्यादा खर्च करते हैं। तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये स्टॉक के अंदर अभी भी तेजी बन सकती है। फिलहाल वैल्यूएशन की बात करें तो स्टॉक रफली अराउंड बाईस के पी के ऊपर ट्रेड कर रहा है और जिस तरह से वैल्यूएशन रेशियो है काफी अच्छे दिख रहे हैं। तो मेरा मानना है कि आप ग्लोबल स्पिरिट्स के अंदर एक लॉन्ग टर्म के लिहाज से होल्ड कर सकते हैं, बट delta corp के अंदर मैं आपको एग्जिट की राय देता हूँ।
ठीक है, तो ये सलाह आपके लिए ग्लोबल स्पिरिट्स को होल्ड करने की सलाह है निमेश जी की तरफ से। अगले दर्शक को जुड़ेंगे, झारखंड चलेंगे और वहां से हमारे साथ हैं राज। राज, बताइए आपके पास कौन से शेयर हैं?
सर अपोलो माइक्रो सिस्टम का शेयर है सर, पैंतीस सौ है, one fifty eight point five zero का खरीद है सर।
हम्म भाव जरा बताएंगे फिर से आप?
One fifty eight point five zero sir per share है सर, और three thousand five hundred share है सर।
एक सौ अट्ठावन पॉइंट पाँच आपकी कब की खरीद है राज ये?
सर मैंने हाल में ही खरीदा था सर, वो सेवनटीन को सेवनटीन को लिया था सर, सेवनटीन अक्टूबर को।
आपने कब लिया था ये? ये सत्रह अक्टूबर को। ये थोड़ी सी ना ये दिक्कत वाली चीज़ है क्योंकि ये शेयर बहुत चला हुआ था, हालांकि ऑर्डर बुक सॉलिड है, डिफेंस वाली ये कंपनी है, लेकिन आपने ना ऊपरी भाव पर लिया। वैसे तो मल्टी बैगर साबित हुआ है, लेकिन उनके लिए जिन्होंने नीचे के भाव पर लिया है शेयर, ये आपने काफ़ी ऊपर खरीद लिया और अब ये एक सौ पचपन रुपये के भाव की खरीद जो है अब एक सौ चौदह पंद्रह रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा है। आप ध्यान रखिए राज, ये आप गलती आगे थोड़ा सा ना सतर्क रहने की सलाह है, ये गलती नहीं कहेंगे बट सतर्कता बरतनी चाहिए कि जो शेयर बहुत ज़्यादा चल गए, अगर पच्चीस रुपये वाला शेयर अगर डेढ़ सौ का हो गया, यानी कि अगर छः गुना हो गया, तो फिर थोड़ा सा एक वैल्यूएशन वाला एक फैक्टर थोड़ा सा नज़र में रखना चाहिए, उसके बारे में विचार करना चाहिए, या फिर खरीदने से पहले ना किसी से पूछताछ ज़रूर करनी चाहिए। कई बार क्या होता है, फंडामेंटल्स ठीक होते हैं, बिजनेस का माहौल भी ठीक होता है, कंपनी में कोई और इशू नहीं होता, लेकिन वैल्यूएशन इतने स्ट्रेच हो जाते हैं इतनी तेज़ी तेज़ रफ्तार के बाद कि थोड़ी सी चिंता होती है। निमेश जी, क्या सलाह आपकी होगी? करेक्शन शेयर में आया है और ये लाजमी भी था, एक सौ पचपन रुपये पर उन्होंने खरीदा है, अब एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास का भाव है। समय दे या फिर कोई और सलाह होगी आपकी?
देखिए, मुझे लग रहा है कि समय अगर देना चाहते हैं तो बहुत ज्यादा समय देना पड़ेगा, क्योंकि आप वैल्यूएशन देखें एक सौ बीस के पी पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और पिछले क्वार्टर का जो रेवेन्यू का ग्रोथ था और रफली एट परसेंट के आसपास का था। जब आप एक पीईजी का एक रेशियो होता है प्राइस अर्निंग टू ग्रोथ, जब कोई कंपनी सौ के पी पे ट्रेड करती है तो मार्केट एक्सपेक्ट करता है कि वो आने वाले दिनों में जो है वो मिनिमम पचास परसेंट का जो है वो ग्रोथ देगी, और वैसा ग्रोथ नहीं आता है तो हम लोग देखते हैं कि एक शार्प करेक्शन स्टॉक में देखने को मिल सकता है। अगर दो या तीन क्वार्टर ऐसा ही ग्रोथ रहा तो मुझे लग रहा है कि ये काउंटर के अंदर और भी करेक्शन आ सकता है। तो फिलहाल जैसे आपने बोला कि डिफेंस सेगमेंट से कंपनी जो है वो डिफेंस सेक्टर के अंदर ट्रेड कर रही है। डिफेंस के अंदर as a all over sector outlook देखें तो काफी बुलिश है इंडिया का। तो मुझे लग रहा है कि आपको एक या दो क्वार्टर वेट करना चाहिए, वो भी थोड़ा रिस्की होगा। बट अगर फिर से ग्रोथ मोमेंटम आता है बैलेंस शीट के ऊपर या रेवेन्यू में, तो फिर से आपको एक सौ पचास का लेवल आपको देखने को मिल सकता है। बट वहां पे आप कृपया एग्जिट कर दीजिएगा। बहुत यहाँ से एक दो या तीन साल में यहाँ से डेढ़ सौ वाला स्टॉक तीन सौ हो जाएगा, ऐसे चांसेस काफी कम लग रहे हैं फिलहाल के कंडीशन से। तो व्यू मेरा कॉशियस है, डेफिनेटली आप एक स्टॉप लॉस जो है वो एक डिसाइड कर लीजिए, अगर वो लेवल ब्रेक करते हैं तो आप एग्जिट कर देना। बट ये लेवल से बहुत ज्यादा बुलिश आउटलुक मेरा जो है वो अपोलो माइक्रो सिस्टम के अंदर नहीं।
बिल्कुल, तो ये है राय आपके स्टॉक पे। और चलिए बढ़ते हैं आगे और अब शुरू करते हैं अपना खास सेगमेंट ऑप्शन के चैंपियन।
और आज ऑप्शन के चैंपियन बताने के लिए कोटक सिक्योरिटीज के अमोल आठवले हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अमोल जी गुड मॉर्निंग, बताइए आज ऑप्शन की रणनीति क्या है?
जी नमस्ते, गुड मॉर्निंग। मुझे एक आई सी आई सी आई बैंक का नाइन नाइन्टी फाइव का दिसंबर का कॉल ऑप्शन अच्छा लग रहा है, नाइन या टेन रुपीज़ के आसपास चल रहा है। पोजिशन टारगेट उसका लग रहा है नाइनटीन और ट्वेंटी वन और स्टॉप लॉस उसका रहेगा four point nine zero. Max profit उसमें हो सकता है एट थाउजेंड फोर हंड्रेड तक का और मैक्स लॉस उसमें हो सकता है टू एट सेवन जीरो का। एक बड़े करेक्शन के बाद stock twenty day simple moving average के आसपास है और ओवरऑल टेक्सचर बता रहे कि स्टॉक में एक टेक्निकल बाउंस बैक आ सकता है।
ऑप्शन की रणनीति सुझाने के लिए तो आई सी आई सी आई बैंक नौ सौ पंचानवे की कॉल खरीदें, लक्ष्य उन्नीस, स्टॉप लॉस लगभग पांच रुपए, अधिकतम मुनाफा आठ हज़ार चार सौ तक का और अधिकतम नुकसान दो हज़ार आठ सौ सत्तर तक के आपको हो सकते हैं। और आपको बता दें कि वायदा बाजार में नब्बे फीसदी लोगों को नुकसान होता है, तो बहुत सोच समझकर तमाम बातों में एहतियात बरत कर ही इसमें निवेश करें। चलिए इसी के साथ
तो पचास के आसपास है। शानदार तेजी, आधे परसेंट के आसपास की बढ़त आज है और निफ्टी बैंक बिल्कुल कदम ताल करके चल रहा है। ढाई ढाई सौ अंकों के आसपास की बढ़त वहां पर है, दो सौ पंद्रह बीस अंक फिलहाल आपको ऊपर देखेगा निफ्टी बैंक। लेकिन जो बढ़ने और गिरने वाले जो शेयरों का औसत है वो है टू is to one का। हर एक गिरने वाले शेयर के मुकाबले दो बढ़ने वाले शेयर बाजार में इस वक्त आपको दिखेंगे और आज लीड कर रहा हीरो मोटो निफ्टी को तीन परसेंट की शानदार तेजी के साथ। I T stocks में कमजोरी थी, लेकिन infosys को अगर हम छोड़ दें, चूंकि स्टॉक स्पेसिफिक वो न्यूज़ थी, अब बाजार कहीं ना कहीं उसको डाइजेस्ट कर रहा है और I T stocks भी अच्छे से रिकवर कर रहे हैं। T C S, hcl tech आपको थोड़े नीचे जरूर दिखेंगे, लेकिन अब वो चौथाई परसेंट के आसपास की ही नरमी रह गई है। अहमदाबाद से अगली दर्शक हमारे साथ हैं नेहा शर्मा। नेहा नमस्कार, पूछिए क्या जाना है आपको?
हेलो। हाँ, मुझे ये पूछना था मेरे पास।
नेहा जी आपको आवाज आ रही है? सवाल पूछिए प्लीज।
हाँ जी, हाँ जी, ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन के शेयर्स है,
जी
फाइव वन जीरो के रेट पे हंड्रेड शेयर्स है और द्वारिकेश शुगर के हैं फोर्टी नाइन के परचेज पे थाउजेंड शेयर। तो मुझे दोनों में रुकना है या फिर निकल जाना है?
उनचास पर हैं द्वारिकेश, ठीक है, उनचास पर द्वारिकेश हैं और ड्रेजिंग कॉर्प के शेयर हैं पाँच सौ दस रुपए के भाव पर। बढ़िया है। द्वारिकेश में तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, पहले तो उसके लिए बधाई स्वीकार कीजिए। ड्रेजिंग कॉर्प में भी आप मुनाफे में हैं। पाँच सौ दस वाला शेयर है, पाँच सौ तिरासी के आसपास फिलहाल ट्रेड कर रहा है। निमेश जी, ड्रेजिंग कॉर्प क्या सलाह होगी आपकी ओर से इसमें?
देखिए, पी एस यू के अंदर जो है अभी वैल्यूएशन वाइज जो है काफी कंफर्टेबल है और मुझे लग रहा है कि पी एस यू में अभी एक रैली बन रही है, तो आपको एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस की स्ट्रेटेजी से ये काउंटर के अंदर होल्ड करना चाहिए। मुझे लग रहा है कि एक शॉर्ट टू मीडियम टर्म में आपको छह सौ चालीस से छह सौ पचास तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। तो फिलहाल व्यू मेरा बुलिश है ड्रेजिंग कॉर्पोरेशन के अंदर, मैं आपको होल्ड करने की राय देता हूँ with the trailing stop loss.
ठीक है, ड्रेजिंग को आपको होल्ड करने की सलाह है। अब नेहा जी से गुजार चार सौ पचास के आसपास कारोबार और निफ्टी में भी है सवा दो सौ अंकों के आसपास की तेजी। अब ब्रेक से पहले हम नेहा जी का सवाल हम ले रहे थे और उनके पास शेयर हैं द्वारिकेश शुगर के भी, भाव है उनचास रुपए का और इस वक्त अगर हम द्वारिकेश शुगर को देखेंगे तो छियासी सत्तासी रुपए के आसपास के भाव आपको दिखेंगे। तो अच्छा खासा प्रॉफिट तो हो रहा है, लेकिन निमेश जी अब शेयर थोड़ा सा ना वॉलेटाइल रहा है। हालांकि डिमांड की बात करें तो वो ठीक ठाक रही है शुगर की, इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस भी ऊपर रहे हैं, लेकिन हाल फिलहाल जो न्यूज़ आई है सरकार की तरफ से जो इथेनॉल को लेकर, थोड़ा सा ना उसने मूड को डिस्टर्ब करने का काम जरूर किया है, क्योंकि इथेनॉल के भरोसे तो शुगर कंपनीज अपने कैपेक्स कर रही थी। आप ये बताइए कि द्वारिकेश शुगर में क्या करना चाहिए, क्योंकि सौ रुपए के ऊपर के भाव हमने हाल फिलहाल देखे थे, वहां से थोड़ा सा नीचे आए हैं, अभी भी प्रॉफिट में है ठीक ठाक, मुनाफा वसूली करें या फिर निवेशित रहें, ये बेहतर होगा।
देखिए, एक साइक्लिकल सेक्टर का स्टॉक है और पर्टिकुलरली अगर शुगर इंडस्ट्रीज की बात करें तो गवर्नमेंट का वहां पर कंट्रोल जो है वो काफी हद तक रहता है, आइदर प्राइसिंग में रहता है, आइदर एक्सपोर्ट के अंदर रहता है। अब जब इथेनॉल की बात आती है तब भी ये मार्केट पे थोड़ा निराश किया है कि इथेनॉल में भी, भी प्राइसिंग जो है वो इश्यू आएगा। मुझे लग रहा है कंपनी ने क्लियर स्टेटमेंट दिया है कि कंपनी जो है वो शुगर कंपनी से अपना जो है वो कंसोलिडेट कर रही है और बायो एनर्जी के ऊपर शिफ्ट कर रही है, जैसे मोस्ट ऑफ शुगर कंपनियां करती है। लॉन्ग टर्म के लिहाज से जो देखें तो जो स्टोरी बन रही है वो बेहतर बन रही है, बट वो जो शॉर्ट टर्म के अंदर रेवेन्यू के अंदर और बैलेंस शीट के अंदर जो कन्वर्जन होना चाहिए वो नहीं हो पा रहा है जिस तरह से मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा है। तो कहीं ना कहीं जो है वो स्टॉक के अंदर एक स्टोरी आती है, एक न्यूज फ्लो आता है, तब स्टॉक के अंदर एक रैली आती है, फिर बाद में फिर से जो है वो हम लोग प्रॉफिट बुकिंग देखते हैं। मुझे लग रहा है कि आपके एक लोअर लेवल की एंट्री है, अगर यहाँ से ऑलरेडी स्टॉक के अंदर एक करेक्शन आ गया है, यहाँ से अगर कोई भी एक बाउंस आता है ऊपर में सौ रुपए के आसपास, तो वहां पर एक बार जरूर से प्रॉफिट बुक कर देना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि जब तक ये एथेनॉल वाली स्टोरी है बैलेंस शीट पे रिफ्लेक्ट नहीं होगी तब तब तक कोई लॉन्ग टर्म रिटर्न नहीं मिलने वाला है। तो फिलहाल ये रेंज के अंदर ही रहेगा। तो मेरा व्यू जो है वो स्लाइटली बुलिश है। मुझे लग रहा है कि यहाँ से एक बाउंस आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि मार्केट जो है अभी बेहतर कर रहा है। तो अगर सौ रुपए के आसपास कहीं पर आता है तो वहां पर आपको जरूर से एक बार एग्जिट कर देनी चाहिए, ऐसा मेरा मानना है।
तो ये है आपके स्टॉक पर राय, द्वारकेश शुगर पे आपको बेहतर रणनीति सामने रखी गई। चलिए बढ़ते हैं आगे। करण है अमृतसर से हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए। करण गुड मॉर्निंग, पूछे अपना सवाल।
हाँ जी नमस्ते सर जी।
जी जी पूछे अपना सवाल।
हाँ जी हाँ जी सर, मेरे पास ना डॉक्टर रेड्डी के फिफ्टी शेयर हैं अठवंजा सौ के भाव पे,
हम्म कितने?
फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड के भाव पे।
ठीक है ठीक है ठीक है
मैं जानना चाहता हूँ कि ये शेयर मैं रखूँ कि आ, सेल कर दूँ?
ठीक है ठीक है। चलिए आपको एक बेहतर नजरिया देने की कोशिश करते हैं। कुणाल जी, पाँच हज़ार आठ सौ की खरीद है डॉक्टर रेड्डीज पचास शेयर। जाहिर सी बात है कि पहले सवाल तो यही है कि क्या इनके भाव के स्तर पे ये स्टॉक आने वाले वक्त में आ सकता है, किस तरह का नजरिया आपका बन रहा है?
ट्रेंड की बात करें तो डेफिनेटली इंटैक्ट है। जुलाई से लेके अब तक ये काउंटर एक साइडवेज कंसोलिडेशन में था और इसका जो सपोर्ट हमने देखा था वो करीब करीब पाँच हज़ार तीन सौ से पाँच हज़ार तीन सौ पचास के बीच में था। काउंटर प्रेजेंटली उसी लेवल के ऊपर चल रहा है और इनफैक्ट हमारे व्यूअर की बाइंग थोड़ी सी ऊपर है, but I think it's not adverse to the trend. Trend अभी भी इंटैक्ट है, सो I definitely इस काउंटर में एज ऑफ now बने रह सकते हैं। एक जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मैं सजेस्ट करूंगा वो है पांच हजार तीन सौ पचास का। अगर काउंटर पांच हजार तीन सौ पचास के नीचे जाता है तो एक बार रिविजिट करिएगा और तभी किसी के एक्सपर्ट की ओपिनियन लेके I think अपनी पोजीशन हमें मॉडिफाई भी करनी होगी। बट जब तक ये सपोर्ट इंटैक्ट है इस काउंटर में डेफिनेटली बने रहे। I think अगले थोड़े समय में हमें छह हजार के ऊपर तक के भी लेवल्स इसमें देखने मिल सकते हैं।
इस लेवल छः हज़ार रुपये की तरफ ये शेयर बढ़ रहा है, तो ये सलाह कुणाल की तरफ से आपके लिए। मुंबई चलेंगे, वहां से सुरेश जी हमारे साथ हैं। सुरेश जी नमस्कार, पूछिए क्या जाना है आपको?
नमस्कार सर, नमस्कार। मेरे को सर एक कैंप देखने का था, कैंप सी एम एस कैंप।
जी सर, पूछिए अपना सवाल।
हाँ, मेरे पास ये है करीब वो I P O I अभी से है मेरे पास तीन हजार का एवरेज है लगभग।
कैम्प्स जी,
हेलो,
तीन हजार का एवरेज है। हाँ जी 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 ठीक है, इस पर राय जानते हैं।
हाँ, मेरे पास कैंप्स है।
कैम्प्स तीन हजार रुपये के औसत भाव पर है, एक सौ दस शेयर हैं। कैम्प्स यानी कि कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सर्विसेज इस कंपनी का पूरा नाम है। और अच्छी रफ्तार हालांकि शेयर ने दिखाई है, जिन्होंने I P O में निवेश किया था उनको तो प्रॉफिट हुआ ही था, लेकिन उसके बाद भी ये शेयर खूब चला। लेकिन चूंकि ऊपरी भाव पर लिए हैं, तीन हज़ार रुपये की खरीद है, औसत भाव अब क्यों थोड़े से शेयर और ऊपर भाव के होंगे, कुछ नीचे के भाव के होंगे, औसत जो आ रहा है वो तीन हज़ार रुपये का है। फिलहाल सत्ताईस सौ रुपये के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। निमेश जी, कैम्प्स और एवरेज करें या फिर आप एवरेज जो कर चुके हैं उसको आप छोड़ें? अब तीन हज़ार रुपये के आसपास की एवरेज प्राइस है, सत्ताईस सौ के भाव पर ट्रेड कर रहा है। अब समय देंगे, थोड़ा सा होल्ड करेंगे, कब तक ये प्रॉफिट में आ जाएंगे, कोई आइडिया?
देखिए, कंपनी के अगर लॉन्ग टर्म के लिहाज से देखा है तो ये कंपनी के अंदर डेफिनेटली आप होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप बिजनेस मॉडल को अंडरस्टैंड करेंगे तो म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज के अंदर ओनली दो आर टी ए है, एक कैम्स और दूसरा कार्वी। अब कैम्स के पास देखें तो ऑलमोस्ट एटीन टू नाइनटीन जो है वो एएमसीज कैम्स के साथ बिजनेस कर रही है, और वो एटीन और नाइनटीन जो एएमसी वो टोटल म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज का है वो रफली सेवेंटी परसेंट जो है वो एयूएम होल्ड करती है। तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक अच्छी कंपनी है, एक ऑलरेडी I P O के बाद रैली आ चुकी है, इसीलिए कंसोलिडेशन का फेज चल रहा है। मे बी शायद एक साल और कंसोलिडेशन का फेज चले, बट लॉन्ग टर्म के लिहाज से देखें तो एक काफी बेहतर कंपनी है, काफी बेहतर रिटर्न्स जो है वो बैलेंस शीट पे देखने को मिल रहे हैं और वैल्यूएशन भी काफी ठीक ठाक है ये लेवल से। तो मेरा मानना है कि आपको डेफिनेटली ये लेवल से आप होल्ड करना चाहिए। अगर आप एवरेज कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। मेरा व्यू बुलिश है कैम्स के लिए और मुझे लग रहा है कि आने वाले एक से डेढ़ साल के अंदर कैम्स के अंदर आपको तीन हजार पाँच सौ के लेवल देखने को मिल सकते हैं, ऐसी मेरी उम्मीद है। तो व्यू मेरा कैम्स के अंदर बुलिश है और मैं आपको होल्ड करने की राय देता हूँ।
ये नजरिया कैंप्स पे आपको होल्ड करने की राय। चलिए बढ़ते हैं आगे। सुशील अग्रवाल हमारे साथ जुड़े हुए हैं मध्य प्रदेश से। सुशील जी नमस्कार, मध्य प्रदेश में कहां से बात कर रहे हैं आप, पहले तो ये बताइए और उसके बाद पूछिए क्या जानना चाहते हैं आप।
बोल रहा हूँ। हेलो,
जी सुशील जी नमस्कार, बताएं।
मैं जब जबलपुर से हाँ जबलपुर से बोल रहा हूँ मैं।
जी जी
मेरे को दो दो शेयर की जानकारी मेरे को लेनी थी।
ठीक है
एक रेडिंगटन मैंने लिया हुआ है वन सेवेंटी फाइव में तीन सौ शेयर,
ठीक है,
और दूसरा शिपिंग कॉर्पोरेशन का लिया है चार सौ शेयर वन सिक्सटी सिक्स में।
ओके, वन सिक्सटी सिक्स में है,
एक हफ्ते एक हफ्ते एक हफ्ते पहले लिया मैंने इस दोनों।
ठीक ठीक है। तो रेडिंगटन और शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया दो स्टॉक्स पर इनको अपना नजरिया चाहिए।
जी।
चलिए इन दोनों पर आपको राय देते हैं और आपके भाव के करीबी हैं दोनों शेयर, तो इस पर एक बेहतर नजरिया आपको देने की कोशिश करते हैं। कुणाल जी, आ, सबसे पहले रेडिंगटन पर राय दीजिए। एक सौ पचहत्तर के भाव पे इन्होंने तीन सौ शेयर लिए हैं।
सी अगर हम लंबी अवधि का चार्ट देखते हैं और जूम आउट करके अगर दो से तीन साल का डेटा देखते हैं तो इस काउंटर ने बहुत ही अच्छी रुझान दिखाई थी दो हज़ार बीस से इक्कीस के बीच में, बट जुलाई दो हज़ार इक्कीस से लेके अब तक इस काउंटर ने कोई खास मूवमेंट नहीं बताई है। वॉलेटिलिटी बहुत ही ज्यादा है इस काउंटर में, बट अगर हम एवरेज लेवल की बात करें तो एक सौ पचास टू एक सौ साठ का ही एक एवरेज लेवल है जहां पे ये काउंटर मीन रिवर्जन पे घूम रहा है। I think for time being अगर लंबी अवधि का नजरिया है तो डेफिनेटली रेडिंगटन को होल्ड कर सकते हैं। I think present level जो एक सौ छिहत्तर है वो तो बहुत ही अच्छा लेवल है, यहाँ से एक नई रुझान भी शुरू हो सकती है, though it is an anticipation but trend definitely positive है। सो एक सौ साठ के स्टॉप लॉस से इस काउंटर में डेफिनेटली लंबे अवधि के लिए बने रह सकते हैं। शॉर्ट टर्म अवधि का नजरिया हो तो एक उछाल एक्सपेक्टेड है एक सौ नब्बे तक का। I think एक सौ नब्बे पे हम एग्जिट करने की सलाह देंगे।
सवाल शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया पे है, जरा इस पे भी राय दीजिए। एक सौ छियासठ की खरीद है।
कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया बहुत ही बेहतरीन फॉर्मेशन बना रहा है। इनफैक्ट आप रीसेंट फॉर्मेशन भी देखिए तो गए तीन से चार महीनों में काउंटर ने एक हायर टॉप हायर बॉटम बताया हुआ है। इनफैक्ट नया ब्रेकआउट हमें चार्ट पे देखने मिला था, वो करीब एक सौ साठ के लेवल का था। So definitely Shipping Corporation India is a buy even at the present level. इसका हम जो स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे वो है एक सौ पचास का। I think एक सौ पचास के स्टॉप लॉस से इसमें बने रह सकते हैं। टारगेट इसके एक सौ पचासी टू एक सौ नब्बे तक के होंगे और ये टारगेट पे भी मैं हमारे व्यूअर को सलाह दूंगा कि एग्जिट ना करें, एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा दें और पोजीशन होल्ड करें। I think इसमें एक नई रुझान यहाँ से डेफिनेटली देखने मिल सकती है।
ठीक है, शिपिंग कॉर्पोरेशन को लेकर ये सलाह कुणाल की तरफ से। लेकिन बाजार पर नजर डालें तो आज तीसरे सत्र में जो तेज़ी है, अच्छी तेज़ी कहेंगे, क्योंकि वॉल्यूम थोड़े से डल होते हैं। जो रोल ओवर्स के आंकड़े हैं वो भी ये संकेत दे रहे हैं। हालांकि अभी एक्सपायरी दो तीन दिन दूर है, लेकिन फिर भी थोड़े संकेत उसके मिल रहे हैं। निफ्टी है बयानबे अंक ऊपर इक्कीस हज़ार चार सौ चालीस पर। ये मोमेंटम को दिखा रहा है कि बाजार में मोमेंटम कैसा है। और निफ्टी बैंक की बात करें तो दो सौ अंक ऊपर इस वक्त कारोबार कर रहा है। निफ्टी के जो गिरने वाले शेयरों की संख्या है उसकी तादाद धीरे धीरे करके कम हो रही है। अब मुश्किल से छः या सात स्टॉक्स ही हैं जो अब लाल निशान में कारोबार कर रहे हैं, बाकी तैंतालीस चौवालीस स्टॉक्स हैं हरे निशान में। सबसे ज़्यादा जो गिरने वाला शेयर है वो है infosys, और infosys के प्रेशर में बाकी शेयर भी टूट रहे थे, लेकिन वो रिकवर कर गए। infosys अभी भी करीब डेढ़ परसेंट नीचे ये कारोबार कर रहा है। एक थोड़ी सी माहौल ख़राब करने वाली खबर आई थी कि डेढ़ बिलियन डॉलर की एक मल्टी ईयर की डील थी एक बड़े ग्लोबल क्लाइंट के साथ। हालांकि नाम का खुलासा नहीं किया कंपनी ने, लेकिन ये ज़रूर बताया है कि वो डील जो है वो रद्द कर दी गई है। सितंबर में एम ओ यू किया था कंपनियों ने। तो डिटेल्स क्या हैं, आखिर क्यों इतना प्रेशर है, वो डील कितनी अहम थी और इस वक्त कितनी डील्स हैं कंपनी के पास, ये तमाम जानकारी लेकर हमारी सहयोगी अनीशा हमारे साथ जुड़ गई हैं। अनीशा बताइए, निश्चित तौर पर एक मूड स्पॉइलर एक ये खबर है, अपडेट्स क्या है इसके?
infosys में थोड़ी गिरावट देखने को मिल रही है, हालांकि lowest point of the trading session से वो काफ़ी रिकवर कर गया है, बट नॉनदलेस जो स्टॉक है वो थोड़ा वीक ट्रेड कर रहा है। इसका रीज़न ये है, कंपनी ने सितंबर में अनाउंस किया था कि उन्होंने एक ग्लोबल कंपनी के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग या मास्टर अग्रीमेंट साइन किया है, जिसका पोटेंशियल था one point five billion dollars, जो कि नेक्स्ट पंद्रह साल में आने वाला था। अभी कंपनी ने ओवर the weekend inform किया कि वो जो अग्रीमेंट हुआ था वो कैंसिल हो गया है। माना कि ये जो डील थी वो एज it is company की ऑर्डर बुक में नहीं फैक्टर की थी अभी तक किसी ने भी, वो टी सी वी का पार्ट नहीं थी, बट ये सेंटिमेंटली काफ़ी नेगेटिव है एज टू ये कैंसिलेशन क्यों हुआ, क्योंकि कंपनी ने कोई रीज़न भी नहीं बताया इसके लिए। सो, और ओवरऑल सेक्टर के लिए भी थोड़ा नेगेटिव न्यूज़ है, क्योंकि लोगों को अब ये डर है क्या ये फर्स्ट ऐसा कैंसिलेशन है और ऐसे काफ़ी और आ सकते हैं, क्योंकि कोई रीज़न नहीं दिया, इसलिए काफ़ी स्पेकुलेशन और अटकलें हैं इसको चल के।
ओवरऑल सेक्टर भी थोड़ा वीक चल रहा है। विप्रो भी दूसरा स्टॉक है जो न्यूज़ में है। आ, हमने फ्राइडे को देखा था स्टॉक में ऑलमोस्ट सेवन एट परसेंट का रैली था, क्योंकि रिपोर्ट्स थी कि जो मिस्टर संजय जलोना है, जो ex M D and C E O हैं एल एन टी इन्फोटेक के, वो शायद विप्रो ज्वाइन कर लेंगे। ना कंपनी ने हमें एक क्लैरिफिकेशन भेजा है जिन्होंने उन्होंने पूरा तरीके से नकार दिया है इस टाइप के क्लेम्स और रूमर्स को। तो विप्रो भी एक दूसरा स्टॉक है इन फोकस, बट ओवरऑल थोड़ा सेक्टर में वीकनेस है, क्योंकि हमने जो कमेंट्री सुनी है लास्ट तीन चार दिन में, चाहे वो जेंसार हो या सोनाटा हो या couple of other companies like Tata Tech भी हो, सब बोल रहे हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में अभी भी कॉशन है। तो इम्प्रूवमेंट थोड़ा दिख रहा है पहले से, लेकिन अभी भी पूरा सेक्टर हेडविंड ख़त्म नहीं हुआ है, इसलिए भी पूरा सेक्टर फोकस में है।
हम्म ठीक है, शुक्रिया अनिशा इस तमाम अपडेट के लिए। तो निश्चित तौर पर I T को लेकर खबरें आ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं जो ग्लोबल आर्थिक अनिश्चितताएं हैं वो कंपनियों पर हावी हो रही हैं। और यूरोप जो कि एक बड़ा मार्केट है, वहाँ अगर हम ख़ास तौर से यू के की इकॉनमी की बात करें तो वहाँ पर लगातार तीन क्वार्टर से उनकी जी डी पी में थोड़े थोड़े कॉन्ट्रैक्शन आ रहे हैं और अब इस बात की चर्चाएं हो रही हैं, इस बात के आसार बढ़ गए हैं कि शायद वहाँ की इकॉनमी मंदी में चली जाए, जो कि एक झटका होगा इंडियन I T companies के लिए, क्योंकि एक बड़ा रेवेन्यू वहाँ से ड्राइव होता है यूरोप से और यू के को भी अगर उसमें हम इंक्लूड करके देखें तो। लेकिन निमेश जी, अगर हम infosys की बात करें, चूंकि आज डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट है, इस साल को अगर हम दो हिस्सों में अगर हम बांट लें तो जून के बाद हम देख रहे हैं कि करीब साढ़े बारह सौ तेरह सौ रुपये के आसपास का भाव था, हमने सोलह सौ रुपये तक के भाव देखे। आज थोड़ी सी कमजोरी हम इसमें देख रहे हैं, हालांकि रिकवरी है। ये खबर आपको कितनी परेशान कर रही है और आ, कितनी चिंतित होनी चाहिए? जिनके पास शेयर है वो क्या करें?
देखिए, मेरे हिसाब से कोई बड़ा बड़ी चिंता वाली कोई न्यूज़ नहीं है। डेफिनेटली एक सेंटिमेंटल इम्पैक्ट है। आज स्टॉक ने हम लोग दो परसेंट डाउन देखा है और देख रहे हैं कि एक रिकवरी भी आ रही है, तो कल से जो है वो अगेन मार्केट जो है वो अदर थिंग्स पे फैक्टर करता रह रहा है। बड़ी चीज के अंदर नए ऑर्डर मिलना, ऑर्डर के अंदर कोई मॉडिफिकेशन होना और ऑर्डर कैंसिल होना एक नॉर्मल चीज है। हाँ, और डेफिनेटली अगर मार्केट में इम्पैक्ट, स्टॉक के प्राइस पे इम्पैक्ट तब आएगी जब जैसे बताया कि एक से ज्यादा डील जो है वो रेगुलर इंटरवल पे कैंसिल हो, तब डेफिनेटली इम्पैक्ट आ सकता है। बट फिलहाल ये न्यूज से मुझे नहीं लग रहा है कि कोई बड़ा गिरावट infosys के स्टॉक के अंदर आएगी। Point number one. Point number two, अगर कोई भी गिरावट आती है तो मुझे लग रहा है कि infosys जो है वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि फिलहाल देखिए कि जब से स्टॉक ने प्रीवियस हाई हम लोग देखे तो उन्नीस सौ पचास के आसपास का स्टॉक का एक हाई था, तब से लेके एक अच्छा करेक्शन स्टॉक ने दे दिया है। और अगर रिजल्ट की बात देखें दो हज़ार इक्कीस से बाद से दो हज़ार तेईस, पिछले डेढ़ दो साल का अगर रिजल्ट देखें तो रिजल्ट में कहीं पर भी इतनी खराबी नहीं थी ओनली जो है वो गाइडेंस कंसर्न था, बट कंपनी अच्छा कर रही है और फिलहाल अपनी मैनेजमेंट कमेंट्री देखे जैसे एसेंचर ने रिजल्ट दिए थे, गाइडेंस बेटर हुआ है, तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक ये मार्केट हाई लेवल पे है और यहाँ से अगर आपको कंफर्ट कोई चाहिए कोई स्टॉक है तो वो I T sector दे सकता है वोलेटिलिटी के अगेंस्ट में। तो infosys के अंदर व्यू मेरा बुलिश है, मैं आपको बाय करने की राय देता हूँ। ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है, दो परसेंट का गिरावट, और मुझे लग रहा है कि एक शॉर्ट टू मीडियम टर्म के अंदर infosys के अंदर सोलह सौ पचास से सत्रह सौ के टारगेट प्राइस देखने को मिल सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देखना चाहिए और यहाँ से infosys को बाय करना चाहिए।
ठीक है, गिरावट पर खरीदारी की सलाह है, घबराने की बिल्कुल बात नहीं है। सेंटिमेंट के लिहाज से थोड़े से नेगेटिव जरूर है, लेकिन अब इस पर जो व्यू है निमेश जी का वो बुलिश है। सोलह सौ रुपये, उसके बाद सत्रह सौ रुपये के टारगेट के लिए आप infosys को खरीद के चल सकते हैं यहां से भी। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और
जुड़ते हैं संजीव कुमार हैं बिहार से हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए। संजीव जी नमस्कार, बिहार में कहां से बात कर रहे हैं आप, और उसके बाद अपना सवाल पूछिए।
टू फोर्टी फाइव पे बाय है, क्या होल्ड करें या सेल करें सर? थोड़ा इसके बारे में जानकारी लेना था मुझे।
कितना? दो सौ पैंतालीस पे
Two forty five sir,
Vedanta.
Vedanta sir.
ठीक है ठीक है, ये हम ग्राफिक्स चेंज करेंगे।
और दूसरा दूसरा है, हाँ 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 सर,
दो सौ पैंतालीस की खरीद है आ, वेदांता, आगे का नजरिया चाहते हैं। आ, कुछ कितना वक्त तक रुक सकते हैं?
आगे का नजरिया मेरा वन ईयर है, आगे का नजरिया वन ईयर है सर।
ठीक है, एक साल तक रुक सकते हैं, एक साल के लिए नजरिया चाहते हैं। चलिए निमेश जी बताएं वेदांता में क्या करना चाहिए? एक साल का नजरिया, दो सौ पैंतालीस की खरीद है।
देखिए, मेरा मानना है कि अगर तीन सौ रुपए के आसपास स्टॉक देखने को मिलता है मिल सकता है तो वहां पर जरूर से एक बार प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्योंकि एक साइक्लिकल स्टॉक है और कंपनी के अंदर डेट रिलेटेड काफी कंसर्न्स हमें देखने को मिले हैं। अगर डेट कम होने में कोई भी इश्यू आता है तो डेफिनेटली स्टॉक के अंदर फिर से करेक्शन देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल मेरा मानना है कि शॉर्ट टर्म साइक्लिकल स्टॉक अभी चल रहे हैं। मेटल काउंटर्स में हम लोग एक तेजी देख रहे हैं because of America के अंदर इंटरेस्ट रेट कम हो रहे हैं, तो अगर तीन सौ के लेवल के आसपास देखने को मिलता है तो वहां पर जरूर से एक बार एग्जिट कर देना चाहिए।
ठीक है, तीन सौ रुपये के आसपास वेदांता जब जाए तो वहां पर एग्जिट करने के बारे में एक बार सोच सकते हैं। अगले दर्शक को जोड़ेंगे, संजय कुमार दुबे हमारे साथ जुड़ गए हैं। संजय जी नमस्कार, कहाँ से आपने सर फोन किया और सवाल पूछिए अपना। अच्छा ठीक है, हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ नहीं पा रहे हैं, उनका सवाल ले लेते हैं, लेकिन हमारे पास सवाल आ गया है और ये सवाल है ब्राइटकॉम को लेकर। चौदह सौ शेयर हैं बासठ रुपए के भाव पर। कई बार लोग क्या करते हैं ना कि शेयर बाजार को लॉटरी मान के, सट्टा मान के फिर उसमें दांव पेच अपने चलते हैं, लेकिन वो सही बैठते हैं नहीं। ब्राइटकॉम नौ रुपये से दस रुपये से कम का इसका भाव था, वहां से ये शेयर चलना शुरू हुआ। सौ रुपये से ऊपर के भाव देखिए। आउटडोर एडवर्टाइजिंग से जुड़ी ये कंपनी है, लेकिन कहीं ना कहीं कंपनी में कुछ कुछ दिक्कतें थीं और उसके चलते विवादों में फंसी। शेयर का भाव गिर के फिर से दस रुपये के नीचे आया और अब उन्नीस रुपये के आसपास है। बासठ रुपये की खरीद है निमेश जी। ब्राइटकॉम सलाह क्या होगी, क्या फ्यूचर ब्राइट है या फिर सिर्फ नाम ही ब्राइट है?
देखिए, मार्केट के ने एक चीज जो है वो क्लियर रखी है कि जहां भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस के इश्यू आएंगे वहां पर मार्केट उसको वैल्यूएशन नहीं देगा और वहां पर बाइंग नहीं आएगी, चाहे कितनी भी अच्छी आपकी कंपनी हो और कितने भी अच्छा बिजनेस मॉडल हो। ब्राइटकॉम की भी यही सेम स्टोरी है। मुझे लग रहा है कि आपको एक बार लॉस बुक करके एग्जिट कर देना चाहिए, क्योंकि कोई खास वजह नहीं दिख रही है स्टॉक के प्राइस को फिर से आपके बाइंग प्राइस पे देखने के लिए। मुझे लग रहा है कि व्यू मेरा जो है वो क्लियर है, आपको एक बार एग्जिट कर देना चाहिए।
ठीक है, एग्जिट कर दीजिए। जो पूंजी अब बच रही है उसको बचा लीजिए। कंपनी में कॉर्पोरेट गवर्नेंस को लेकर इश्यूज हैं और ऐसे इश्यूज जहां पर होते हैं वहां पर मान के चलिए कि अनिश्चितताएं बहुत ज़्यादा होती हैं और वो शेयर के भाव में आपको अब तक दिख भी गया होगा। थोड़ा सा नीचे आने पर आपने लेने की कोशिश की भाव को देखकर, लेकिन वो दांव उल्टा पड़ गया है। चलिए इसको करेक्शन कीजिए। बाजार में ऐसे लर्निंग्स भी होते हैं कई बार इस तरह की गलतियां, तो ये सलाह आपके लिए निमेश जी की तरफ से। चलिए इसी के साथ इस शो को यहाँ पर समाप्त करने का समय हो गया है। फिलहाल मुझे और मेरे सहयोगी प्रशांत को दीजिए इजाजत। अगला शो है मुनाफे की मंडी।